और आपको कन्वर्सेशन में आपको मैंने चैप्टर 18 करा दिया था स्थर्ट टर्म का और अब हम चैप्टर 19 माई कंट्री एंड नेशनल सिंबल्स पतलब हमारा देश और राश्ट्रिय चिन उसके बारे में मैं आपको समझाऊंगी और सभी स्टूडेंट्स ध्यान से समझे इस में जहाँ जहाँ पर अपना पैन रखूंगी वहीं पर आप ध्यान देंगे कि क्या कोश्चन है हमारे नेशनल सिंबल्स बहुत सारे हैं इनके बारे में आपको इस चैप्टर में समझाया जाएगा और सभी ध्यान से सुनें कोश्चन नमबर वन है हमारे देश का क्या नाम है मतलब क्या दिश का क्या नाम है रगारे अफमा ओफ मैं नेंओ पाठीरेश के नाम है घारत है तो वात इस नेम ओफ योο कंट्री ले नेम ओफ मैं कंट्रीश एंड आम तो अधर other names Is इंडिया आल्सो नौन एस भारत को जो हमारा देश है भारत उसको और भी नामों से और कौन्से नामों से भी जाना जाता है ऑज़िस trash- हारत अ और हिंदुस्तान भारत या हिंदुस्तान पर हमार आता है कृई 3 पर percentage मारे भारत की मतलब भारत की राजदानी कौन सी है भारत morning indeed भारत की राजधानी कौन सी है देली इस दा डेली अपने डेली का नाम सो सोना ही होगा डेली इस दा कैपिटल ओफ इंडिया वेन इंडिया बिकम एज इंडिपेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडें 247 को आजाद हुआ अब आता है हमारा कोश्चर नमबर फाइब इंडिया बिकम ए रिपब्लीक अब गड़तंत्र दिवस भारत में गड़तंत्र दिवस कब होता है इंडिया बीकेम ए रिपब्लीक और 26.01.1950 भारत में सवीधान लागू गग हुआ था तो यह था 26.01.1950 तो यह हुआ था आप आता हमारा कुछनबर 6 what is your national language language मिन्स भाशा हमारे देश की हमारी राश्त्रिये भाशा क्या है हिंदी अभी पोलते हैं उंदी हमगी हिंदी इस और नेश्नल लांगवेज हिंदी हमारी नेश्ट्रिये भाशा है वी चीज अपड़ नेश्ट्रिये भाशा हैं हमारा कौन सा है राश्ट्रिय खेल होकी होकी इज अर नेशनल गेम होकी इज अर नेशनल गेम तो हमारा राश्ट्रिय जो खेल है वो है होकी विच इज अर नेशनल फ्लार हमारा नेशनल राष्ट्रिये फूल कौन सा है राष्ट्रिये फूल तो दा लॉटस इज अर नेशनल फ्लार हमारा राष्ट्रिये फूल कौन सा है लॉटस मिज कमल तो दा लॉटस इज अर नेशनल फ्लार Friends, आज मैं आपको इतने ही question बताऊंगी और आप इन सभी को learn करना इन सब की practice करना आपस में बोल के एक दूसरे से बोल कर घर पे इसकी अच्छे से practice करना मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी इनको अच्छे से learn करेंगे Thank you, have a nice day